Hello everyone, this is Nilesh Kumar Gupta and you are watching NG physics classes. शुरुआत करते हैं। कल काफी सारे मैंने आपको यूनिट एंड डायमेंशनल फॉर्मूला निकालना सिखाए थे और मैं उम्मीद करता हूं अब तक आप लोग सीख भी चुके होंगे। सभी को क्लियर है यहां तक? मैंने लास्ट आप लोगों को जो डायमेंशनल फॉर्मूला निकलवाया था दैट वाज ऑफ एंगल। तो एंगल हम लोगों ने कल देखा था, it is a dimensionless quantity. सही बोल रहा हूं? इसका वैसे न तो कोई यूनिट होता है न कोई डायमेंशनल फॉर्मूला होता है, फिर भी हम इसका एक सप्लीमेंट्री यूनिट यूज करते हैं जिसका नाम है रेडियन। बोलो भैया, सांची क्या दई? आगे बढ़ जाऊं? बढ़ जाऊं नहीं बढ़ जाऊं? बढ़ जाऊं। इसके बाद बेटा हमारे सामने जो अगला क्वेश्चन आता है, अगला जो हमें यूनिट और डायमेंशन फॉर्मूला निकालना है, that is strain. That is strain. Strain हम लोग एक टॉपिक पढ़ेंगे आगे जाके चैप्टर में जिसका नाम है इलास्टिसिटी। इलास्टिसिटी में स्ट्रेस क्या होता है, स्ट्रेन क्या होता है, ये सारी यंग मॉड्यूलस ऑफ इलास्टिसिटी क्या होता है, ये सारी चीजें वहां पर आएंगी हम, है ना, हम लोग देखेंगे। फिलहाल स्ट्रेन, स्ट्रेन की अगर मैं बात करूं तो देसी में आपको समझाता हूं। स्ट्रेन वर्ड का आप चाहें तो <clears throat> एक्सक्यूज मी, अगर आप चाहें तो लिख लें, स्ट्रेन वर्ड का मतलब होता है विकृति। क्या मतलब होता है स्ट्रेन का मतलब हिंदी में? विकृति। अब साला आफत जी है कि हमारी तो हिंदी क्लियर ना ने, हमें तो विकृति ना पता क्या होता है। सही बोल रहा हूं ना, हिंदी खराब है, क्लियर। <laughs> तो <laughs> विकृति, विकृति गई तेल लेने पहले मुझे एक बात बताओ, कृति, कृति यानी जैसे ये बोलते हैं ना, ये तो ऊपर वाले की बनाई हुई कृति है। कृति यानी किसी चीज को बनाना, है ना, है ना। और विकृति माने बिगाड़ना। क्लियर है? को को मुंह बढ़िया है, बाकी मुंह में ठूसा दे दूं तो मुंह सूझ जाओ, सूझ जाओ कि नहीं सूझ, मुंह के पूरे डायमेंशन बदल जाएंगे, बदल जाएंगे नहीं बदल जाएंगे, तो मुंह में कहां पैदा है वो विकृति, स्ट्रेन डेवलप हो गए, स्ट्रेन। समझ में आई बात? क्या डेवलप हो गया? स्ट्रेन। स्ट्रेन का मतलब होता है विकृति। विकृति बोले तो किसी चीज के शेप और साइज को चेंज कर देना। नहीं आई मेरी बात समझ में? क्लियर? स्ट्रेन वर्ड का मतलब ही होता है विकृति, ठीक है। स्ट्रेन का जो फॉर्मूला होता है बेटा, स्ट्रेन का जो फॉर्मूला होता है that is change in dimension to the original dimension. क्या फॉर्मूला होता है? चेंज। पहले तो आग लगे मुझे बताओ, डायमेंशन समझते हो? ठीक है, डायमेंशन फॉर्मूला तो एक अच्छी बात है, लेकिन डायमेंशन का मतलब समझते हो? जैसे मान के चलो, सपोज करिए आप किसी बड़ी कंपनी में इंजीनियर बन गए और इनिशियली आपका जो अपॉइंटमेंट होता है that is as a GET. GET का मतलब होता है ग्रेजुएट इंजीनियर ट्रेनिंग, है ना। आप किसी के अंडर में काम करते हैं, ठीक है। तो जब वो बंदा आपका जो सीनियर पर्सन है वो आपको बोल रहा है कि बेटा मुझे है ना इसकी डायमेंशंस बता दो, तो अगर वो आपसे इसकी डायमेंशंस पूछ रहा है, इसका मतलब वो आपसे ये कह रहा है कि मोजा की लंबाई बता दो, मोजा को डायमीटर बता दो, मोजा को मास बता दो, यानी वो इसके बारे में सब कुछ जानना चाहता है, इसका टेक्निकल स्पेसिफिकेशन आपसे चाहता है। समझ में आ रही बात? किसी ने बोला कि आप लोग जिस कमरे में बैठे हैं मुझे उसका डायमेंशन चाहिए, तो इसका मतलब वो आपसे जानना चाहता है कि उस कमरे की लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, ऊंचाई कितनी है। क्या मेरी बात समझ में आ गई आप लोगों को, है ना? खैर, तो मैं आपको ज्यादा डेप्थ में नहीं ले चलूंगा, जब पढ़ाऊंगा तब हम लोग वहां पर बहुत डिटेल में बात करेंगे। फिलहाल स्ट्रेन का, वैसे तो स्ट्रेन का जनरल फॉर्मूला होता है change in dimension to the original dimension, पर यहां पर अपने को डायमेंशन से कोई लेना देना नहीं है, जब वहां पढ़ेंगे तब अपन लेंगे। फिलहाल मैं आपको बता दूं, स्ट्रेन के लिए आप इतना समझें, strain is equal to formula होता है change in length upon original length, change in length upon original length. This is the formula for strain, change in length upon original length. Symbolic form में स्ट्रेन को हम लोग स्मॉल ई से डिनोट करते हैं, चेंज इन लेंथ को स्मॉल एल, ओरिजिनल लेंथ को कैपिटल एल, ठीक है। अब मुझसे कह रहा है कि मैं इसका यूनिट और डायमेंशनल फॉर्मूला बता दूं, ठीक है। तो भैया लाला रे, स्मॉल एल का है चेंज इन लेंथ, तो हद तो लेंथ ही है, हद तो लेंथ ही है, काय में नपेगी, काय में नपेगी? मीटर में। मीटर कहना चाहते थे, अच्छा तो कह देते कहीं का ही नहीं। ओरिजिनल लेंथ तो हद तो जो लेंथ है, काय में नपेगी? लीटर में। अच्छा मीटर कह रहे हो, मीटर में तो मीटर ते मीटर मिटज जाएगी, मिटज जाएगी नहीं मिटज जाएगी, क्लियर। तो इसका कोई यूनिट हुआ क्या? कोई यूनिट हुआ क्या? It means strain is a unitless quantity. Unitless का मतलब समझते हो, इसका कोई यूनिट नहीं होता, नहीं यही बात समझे। अब को पट्टा मोते जो पूछे कि भैया जाको डायमेंशनल फॉर्मूला बताओ, तो भैया इसका तो कोई डायमेंशनल फॉर्मूला भी नहीं होगा। होगा क्या कोई डायमेंशनल फॉर्मूला? वही कल की तरह एंगल की तरह है। फिर को पूछे कि बता जाको डायमेंशनल फॉर्मूला का होगा, बता जाको डायमेंशनल फॉर्मूला का होगा, तो अपन बातें कहाँ कहेंगे, ले ले डायमेंशनल फॉर्मूला ले ले ले, M zero L zero T zero, M zero L zero T zero का मतलब क्या है? न एम है न एल है न टी है। समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? आ रही है, क्लियर। तो strain is a unitless quantity, ये डायमेंशनलेस क्वांटिटी दोनों ही है। क्लियर है, समझ में आ रही है बात? स्ट्रेन एक यूनिटलेस क्वांटिटी है और डायमेंशनलेस क्वांटिटी है। उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। समझ गए नहीं समझ गए? समझ गए? क्लियर है? आगे बढ़ूं, अच्छी बात है। तो इसके स्ट्रेन के बाद हमारे सामने नेक्स्ट आता है एंगुलर वेलोसिटी। एंगुलर वेलोसिटी की अगर हम लोग बात करें, देखो भैया अभी तक आपने वेलोसिटी पढ़ी, वेलोसिटी में ऑब्जेक्ट, जैसे मैं ऑब्जेक्ट हूं तो मैं ऐसे चल रहा हूं, ये हो गई एंगुलर वेलोसिटी। एंगुलर वेलोसिटी में क्या होता है, ऑब्जेक्ट सीधा चलता है, राइट। ऐसे जैसे सपोज करिए ये जमीन है, ये ऑब्जेक्ट है और ये ऐसे टहलता हुआ यहां से लेके यहां तक पहुंच गया, समझ गए ना। तो इस टाइम जितनी वेलोसिटी से ये मूव कर रहे हैं ना, that is the वेलोसिटी। थोड़ा और डेप्थ में जाऊं तो इसको हम लोग बोलते हैं लीनियर वेलोसिटी। लीनियर यानी लाइन, लाइन आ रहा है ना, स्ट्रेट लाइन में चल रहा है ऑब्जेक्ट, तो इसलिए हम लोग इसे बोलते हैं लीनियर वेलोसिटी। अब मान के चलिए मैं ऐसे खड़ा हूं और मैं ऐसे घूम रहा हूं, मैं क्या कर रहा हूं, घूम रहा हूं। क्लियर? कोई डांस नहीं दिखा रहा हूं, मैं घूम रहा हूं उमर को। क्लियर? तो मैं घूम रहा हूं, तो मैं घूम रहा हूं, तो जब कोई चीज घूमती है तो उसके अंदर कौन सी वेलोसिटी होती है, that is angular velocity. Clear है? समझ गए ना? ऊपर पंखा चल रहा है, आगे <laughs> अरे भरोसा ना रहे मेरी बात पे, चल रहा हूं, ऊपर पंखा चल रहा है ना। क्लियर? लकी हो जो तुम्हारे ऊपर पंखा चल रहा है, मुझे तो बंद करना पड़ रहा, नहीं तो वीडियो में आवाज आती है। तो ऊपर जो पंखा चल रहा है तो पंखा घूम ही रहा है, घूम ही रहा है कि ना घूम ही रहो? तो इस टाइम पंखे के अंदर जो वेलोसिटी होगी वो कौन सी वेलोसिटी होगी, एंगुलर वेलोसिटी। यानी कहने का तात्पर्य यह है कि कोई चीज़ जब घूमती है तो एंगुलर वेलोसिटी और सीधी चलती है तो सिंपल वेलोसिटी। समझ में आ रही है बात? बाकी का सर्कुलर मोशन जब पढ़ाऊंगा तो एंगुलर वेलोसिटी के बारे में बहुत डिटेल में बात करूंगा आपसे, ठीक है। अब आते हैं अपन एंगुलर वेलोसिटी का यूनिट और डायमेंशन फॉर्मूला क्या होता है। बेटा जैसे आपने देखा था वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है displacement upon time, right? Velocity का फॉर्मूला आप लोगों ने पढ़ा था displacement upon time. Angular velocity का होता है angular displacement upon time. Clear? Okay, तो देखते हैं हम लोग एंगुलर वेलोसिटी का फॉर्मूला होता है, इधर लिख दिया मैंने, angular velocity is equal to angular displacement divided by time. ये जो मैं बोर्ड पे लिख रहा हूं आपको साफ नजर आ तो रहा है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है? ठीक है, आंखें तेज हैं तुम्हारी। आगे बढ़ते हैं, अगर ये बात क्लियर है तो अगली बात पे आते हैं। एंगुलर वेलोसिटी, एंगुलर वेलोसिटी को इस सिंबल से डिनोट करते हैं। क्या है ये, क्या है ये, what is this symbol? W नाने बबलू, डब्लू नाने ओमेगा है जे, ओमेगा, समझ गए? कहा है जे ओमेगा, नेवर से डब्लू, समझ गए? This is called omega. Okay, इस सिंबल को ओमेगा बोलते हैं। W is this, okay, this is W, but this is omega. Okay, mathematics में कॉम्प्लेक्स नंबर पढ़ लिया होगा अब तो, one plus omega plus omega square पढ़ा है कि नहीं? कॉम्प्लेक्स नंबर के शुरू नहीं हुआ अभी, कोई बात नहीं, तो इसको ओमेगा बोलते हैं, नेवर से डब्ल्यू, समझ गए बबलू? क्लियर? चलो आ जाओ। एंगुलर वेलोसिटी का जो फॉर्मूला होता है that is angular displacement upon time. Angular displacement is denoted by the letter theta, time is denoted by the T. Okay, ये इसका फॉर्मूला आ गया एंगुलर वेलोसिटी सिंबॉलिक फॉर्म में। तो चलिए भैया इसका आगे सॉल्व करते हैं हम लोग। थीटा एंगुलर डिस्प्लेसमेंट है, माइंडेड, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा।
आप ऐसे समझो, मान के चलो ये एक रस्सी है, क्या है? रस्सी दिख रही है, बढ़िया चक्र रस्सी, फर्स्ट क्लास है। रस्सी के इस सिरे पे मैंने बाँध दिया खंडा, खंडा समझते हो, है? पत्थर, स्टोन, पेबल, ककरा, ककरा, क्लियर, समझ गए? तो रस्सी के एक एंड पे मैंने एक पेबल टाई अप कर दिया, एक पेबल बाँध दिया, कंकड़ बाँध दिया, ककरा बाँध दिया, खंडा बाँध दिया, क्लियर। और दूसरा एंड जो है उसको मैंने अपने हाथ में पकड़ लिया और मैं वही यूँ रमकाए हुए चिपटाऊं, क्या कर रहा हूं, ऐसे रमकाए हुए चिपटाऊं, क्लियर। तो खंडा ऐसे रमकेगो, रमकेगो कि नहीं रमकेगो, बोलो भैया रमकेगो, समझ रहे हैं मेरी बात को? अब मान के चलिए ये खंडा जो है, ये खंडा जो है सपोज करिए यहां से लेके यहां पहुंच गया, यहां तक पहुंच गया, ठीक है, यहां से लेके यहां तक, तो जाहिर सी बात है उसने इतना एंगल ट्रेवल किया, यहां से लेके यहां तक इतना एंगल ट्रेवल किया, इसी को हम लोग बोलते हैं एंगुलर डिस्प्लेसमेंट, राइट। और यहां से यहां तक पहुंचने में उसे कुछ ना कुछ टाइम भी लगा होगा, तो दैट इज कॉल्ड टाइम। समझ गए ना मेरी बात को, क्लियर? ओके। मैंने सुना है आप लोग इसे बड़ा बड़ा भली भांति जानते हैं, लेंथ ऑफ द आर्क, कल पढ़ रहे थे ये, बोलो भैया यस और नो, पढ़ा था कि नहीं पढ़ा था कल, बोलो भैया। Okay, what is this, radius, बोलो बोलो बच्चों, बोलते काहे नहीं, बोलो। ओके, अब बात आती है एंगुलर वेलोसिटी की यूनिट निकालनी है। आपको अगर याद होगा कल मैं जाते जाते एंगल की यूनिट निकाल के गया था, एंगल कुछ और नहीं, एंगुलर डिस्प्लेसमेंट ही है। तो एंगल की यूनिट वैसे तो कोई नहीं होती, लेकिन इसकी एक सप्लीमेंट्री यूनिट होती है जिसे हम लोग रेडियन बोलते हैं। बोलते हैं कि नहीं बोलते बताओ, बोलते हैं ना। तो एंगल का यूनिट हो गया बेटा हमारा रेडियन, सिंपल आर ए डी से लिख देते हैं। टी टाइम है, टाइम का यूनिट सेकेंड। सीन क्लियर है? तो एंगुलर वेलोसिटी का किसी पट्टे ने मुझसे पूछ लिया यूनिट क्या होता है, तो हम उसे बोलेंगे रेडियन पर सेकेंड। मान के चलो चार ऑप्शंस दिए हैं, एंगुलर वेलोसिटी का यूनिट पूछा गया है, ठीक है, उसमें अगर रेडियन पर सेकेंड है तो, तो आप रेडियन पर सेकेंड लगाएंगे, प्रेफर करेंगे इसी को, राइट। लेकिन रेडियन पर सेकेंड ऑप्शन ही ना दिख रहा हमें, कितना हूं हमें केवल वन अपॉन सेकेंड दिख रहा है, रेडियन ना दिख रहा, वन अपॉन सेकेंड दिख रहा है, तो लगाए दियो, लगाए दियो। पूछो क्यों लगाएं, पूछो पूछो, इसलिए क्योंकि radian is the supplementary unit, बताया था, धर दो तो ठीक, नहीं धरो तो ठीक। नहीं आई मेरी बात समझ में? सीन क्लियर है? ये सप्लीमेंट्री यूनिट है। बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही? आ रही, ओके ठीक है। तो एंगुलर वेलोसिटी का यूनिट हो गया वैसे रेडियन पर सेकंड, ठीक है। अगर कोई वन अपॉन सेकंड भी बोलता है तो चलेगा। आगे बढ़ते हैं, अब इसका डायमेंशन फॉर्मूला निकालते हैं, ठीक है। थीटा एंगल ही तो है, और मैंने बचपन में पढ़ा था angle is equal to arc upon radius, कल पढ़ा था आपने अगर आपको याद हो तो। थीटा की जगह मैंने लिख दिया length of the arc upon radius, L upon R. T भैंसों की भैंसों। बोलो भैया जन तक बात क्लियर है कि ना? ने भाई के बाद बढ़ेंगे आगे, चलूं आगे बढ़ जाऊं, आओ तो फिर आगे आप बताओ, एल लेंथ है, लेंथ की यूनिट, लेंथ की यूनिट लीटर, मीटर, ये कहना चाहते थे। आर रेडियस है, रेडियस काय में नपती है? मीटर में। मीटर, मीटर कहना चाहते हो? काय तो रेडियस मीटर में नहीं नपेगी तो काय में नपेगी? का किलोग्राम में ना पाओगे कि सेकंड में ना पाओगे? रेडियस मीटर में ही तो नपती है। ये मैं मैया जिन्हें कहा जाते हैं इन बच्चन ने पागल से जाते हैं कहूं कहूं तो रे, <laughs> रेडियस का unit metre. T for tiger है, टी फॉर टाइम, टाइम की unit second, very good. Metre ते मीटर मीटर जागी तो यूनिट का आएगा वन अपॉन सेकंड। वही मैं वैल्यू पर चिल्ला रहा था one upon second, one upon second, तुम भी सुन ही नहीं रहे थे। तो यूनिट हो गई वन अपॉन सेकंड, ठीक है। रेडियन पर सेकंड बोल दे तो भी चलेगा, वन अपॉन सेकंड बोल दे तो भी चलेगा, क्लियर। अब बात आती है इसके डायमेंशनल फॉर्मूला की, तो आइए इसके डायमेंशनल फॉर्मूला का निर्माण करें। सेकंड है, सेकंड पे पावर कुछ नहीं है तो वन, जब ऊपर ले जाऊंगा तो सेकंड की पावर माइनस वन भी तो लिख सकता हूं, ये भी यूनिट हो गई। बोलो भैया होगी नहीं हो गई, होगी नहीं हो गई। आइए अब इसका डायमेंशनल फॉर्मूला बनाएं। सेकंड, सेकंड को डायमेंशनल फॉर्मूला क्या होगा तुम बताओ, मैं नहीं बताऊं, मैं नहीं बताऊं, इशारे से बताओ, ऐसे आवाज ना समझ में आता, आवाज कौन सी में सुनाई दे रही है। हाँ very good, T, clear, okay. चलो तो सेकंड का डायमेंशन फॉर्मूला हो गया टी, पावर माइनस वन है तो minus one. I hope you understand guys, scene clear है? काउए को परेशानी? यहां कुछ कहना भी चाहूंगा मैं आपसे, कह दूं? बोलो तो कह दूं। हाँ लिसन, आंसर आ गया हमारा टी की power minus one, this is the dimensional formula. अब कईयों बार कुछ लोग स्टाइल में होते हैं, कुछ लोग स्टाइल में होते हैं तो इस डायमेंशनल फॉर्मूला को ऐसे भी लिख देते हैं। तो मैं बताऊं तो आप ऐसे अगर लिखो दिख जाए तो डरप मत जाइयो, डरप मत जाइयो। कुछ लोग इसको ऐसे लिख देते हैं M zero L zero T minus one, इसका मतलब ये इसमें एम नहीं है, एल नहीं है, टी की पावर माइनस वन है। ये और ये एक ही मतलब होता है, समझ गए ना मेरी बात को? मैंने बता दिया ये भी सही है, ये भी सही है, कुछ भी लिख सकते हैं आप। सीन क्लियर है, है ना? कल को अगर ऐसे दिख जाए तो दिमाग तो नहीं झंझनाएगा अपनों, क्लियर है? ठीक है। और दिमाग ज्यादा झंझनाए तो जब दिमाग है जो एक बार दीवार में दे मारी है तो जितने को झंझना रहा होगा सही है जाओ, क्लियर। <laughs> तो एंगुलर वेलोसिटी का यूनिट और डायमेंशन फार्मूला हमारा आ गया। मैं उम्मीद करता हूं आप सभी लोग समझ गए होंगे बेटा। वेल, इसके बाद अब हम सॉरी वेल, इसके बाद अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। आ, अगला जो यूनिट और डायमेंशन फार्मूला हमसे निकालने के लिए बोल रहे हैं दैट इज ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। क्या बोल रहे हैं बेटा? Gravitational constant. तो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का डायमेंशन फार्मूला जो है वो काफ़ी बार एग्जाम में भी आता है। और आपको बता दूं चैप्टर, चैप्टर है या चैप्टर नंबर टेन नाम ही है उसका ग्रेविटेशन, तो वहाँ पर ये चीज़ें हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। पहले आप लोग मुझे थोड़ा सा इशारा करें कि टेंथ क्लास में चैप्टर था क्या ग्रेविटेशन?
नाइन टेंथ में कभी पढ़ा है ग्रेविटेशन? दर्शन किया न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन? पढ़ाते तो हैं, पढ़ा होगा आप लोगों ने। वैसे कोरोना की वजह से शायद आप लोग दर्शन नहीं कर पाए हो ग्रेविटेशन के, है ना। <laughs> ग्रेविटेशन का जो फॉर्मूला होता है that is F is equal to G M one M two upon R square. ये फॉर्मूला होता है ग्रेविटेशन का, राइट। पढ़ा है किसी ने? ओके, कुछ लोग सिर हिला रहे हैं तो उसका मतलब उन्होंने पढ़ा हुआ है, राइट। कोई बात नहीं, बाकी के लोगों ने नहीं पढ़ा तो कोई बात ना नहीं, ठीक है। ये जो फॉर्मूला है F is equal to G M one M two upon R square, इसमें कैपिटल जी जो है उसको हम लोग ग्रेविटेशनल कांस्टेंट ही बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Gravitational constant. तो मुझसे कह रहा है इस ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का यूनिट बताऊँ और डायमेंशनल फॉर्मूला बताऊँ। तो मैं बताता हूँ, शुरुआत करते हैं, ध्यान से समझिएगा, गौर से देखिए सभी लोग, समझना ध्यान से, ठीक है, ऑल ऑफ यू लिसन। ये दो बॉडीज हैं, इस बॉडी का मास है एम वन, ये दूसरी बॉडी का मास है एम टू, और इन दोनों बॉडीज के बीच का जो डिस्टेंस है that is R. Clear? Okay, बात समझ में आ रही है? ये दो बॉडी हैं, एक का मास एम वन है, एक का मास एम टू है, और इन दोनों के बीच का डिस्टेंस आर है। क्लियर? तो यहाँ पर ग्रेविटेशनल फोर्स, जब ग्रेविटेशन पढ़ाऊँगा तो सारी चीजें बताऊँगा कि ये फॉर्मूला कैसे आया, पर इन दोनों बॉडीज के बीच में जो फोर्स लगता है that is F is equal to G M one M two upon R square. This is the formula. Clear? ये न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन का फॉर्मूला है। जो ग्रेविटेशन जब चैप्टर पढ़ाऊँगा तो वहाँ पर इसके बारे में आप लोगों से काफी बातें करूँगा, ठीक है ना। आज उसका क्वेश्चन ये है कि मुझे ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का यूनिट और डायमेंशनल फॉर्मूला बताऊँ। तो भैया इसमें ग्रेविटेशनल कांस्टेंट कैपिटल जी है, यानी वो मुझसे कैपिटल जी का यूनिट और डायमेंशनल फॉर्मूला पूछ रहा है। तो बताते हैं उसको अपन। तो सबसे पहले अपन क्या करते हैं, आर स्क्वायर को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ये हो जाएगा F R square is equal to capital G M one M two को नीचे ले आऊँ यहाँ पर, बुरा नहीं लगे तो आपको। बोलो भैया सीन क्लियर है यहाँ तक सभी को? कागुया को परेशानी चलन ना ढील। चलो तो कैपिटल जी बराबर हमारा हो गया F into R square divided by M one M two. Step clear है भैया? थोड़ा सा लेंदी जाएगा, घबराना मत, ठीक है। डर के आगे जीत है, यही हमारा गीत है। ओके, गब्बांगो गीत मैंने है ना, ढोलक मंजीरा मंगाए ले हैं। एफ फोर्स है और फोर्स का फॉर्मूला है, याद तो ना नहीं है कहूँ फोर्स इज इक्वल टू मा है ना, मास इंटू एसेलरेशन। तो फोर्स का फॉर्मूला मैंने रख दिया mass into acceleration into R square, भैंसों की भैंसों, एम वन एम टू भैंसों की भैंसों। सीन क्लियर है? बोलो भैया बात समझ में आ रही है? आगे देखते हैं। अब देखो इसमें किसको छेड़े और किसको नहीं छेड़े। एम मास है तो मास को टच करोगे क्या, बताओ मुझे। हमको सारी क्वांटिटी वही मास लेंथ टाइम में कन्वर्ट होती है ना।
M one M two भी आपने बोला ये मासेस हैं तो इनको भी टच नहीं करेंगे। आर आपने बोला था डिस्टेंस, डिस्टेंस तो डिस्टेंस लेंथ होती है तो इसको भी टच नहीं करेंगे, है ना। तो ये सब आइटम अपन वैसे की वैसे उतार देते हैं। M R square divided by M one M two. अब बचों का ए बचेगा वह एसेलरेशन। और कल परसों तुमने खूब पढ़ी एसेलरेशन का formula, change in velocity upon time interval. फॉर्मूले याद है कि नहीं है याद? मैंने पहले ही बोला था टन याद होने चाहिए, अनुमान बनाऊंगा एक एक को। अब यार लो लास्ट के दस मिनट में बताऊंगा मैं तुमको। एसेलरेशन का फॉर्मूला होता है v upon T, change in velocity upon time interval, याद है ना? ओके, तो पता बच जाएगी ये वाला। एसेलरेशन का फॉर्मूला मैंने टांग दिया यहाँ पर we upon T, समझ गए ना? मैं यहाँ चाहूँ तो रीजन लिख सकता हूँ, because A is equal to V upon T, ठीक है। तो capital G is equal to M R square divided by M one M two. अब टी भी टाइम है तो ये भी फंडामेंटल यूनिट हो गई ना टी टाइम, तो इसको भी टच करने की जरूरत नहीं है। अब बच का आगो वी बचेगा, बचेगा नहीं बचेगा, और वेलोसिटी है स्पीड का फॉर्मूला हमने पढ़ा था डिस्टेंस अपॉन टाइम। बोलो भैया तन तो ही ना पढ़ रहा हो मैंने, हैं? Speed is equal to distance upon time. क्या मैं उम्मीद करूं समझ गए आप लोग? बोलो भैया, अगर इतने ही समझ में आ रहा हो तो अब का हो चमका दो है वो खेल, अब का हो जा मैं आ जाओ। एम क्या था? मीटर है, एम मीटर था, कनपटी फरेरी बच जाएगी, मास तो एम, हाँ तो लइए हर एक बात पे आंकत देते हैं भी। एम मास है, ऊपर ही force is equal to mass into acceleration धरो तो याद कर लियो। तो मास की यूनिट है गई किलोग्राम। आर क्या था? डिस्टेंस है ना, तो डिस्टेंस की यूनिट मीटर, स्क्वायर है तो स्क्वायर लगा दिया, इनटू फिर से डी डिस्टेंस है तो डिस्टेंस की यूनिट भी मीटर। एम वन मीटर है ये, एम वन मीटर है, है ना, एम वन मीटर है। अच्छा मास है, आ, बोल परे, तो मास की यूनिट किलोग्राम, फिर एम टू ये भी मास है किलोग्राम, टी टाइम सेकंड ये भी time second, second into second second square. बोलो भैया क्या गलत कर दी मैंने लाला रे, किलोग्राम से किलोग्राम उड़ा दूं? बोलो भैया उड़ा दूं नहीं उड़ा दूं? उड़ा दूं। तो देखते जाइएगा आगे। Capital G is equal to metre square into metre, तो it becomes metre cube, kilogram second square. Scene clear है बेटा? बोलो भैया। चलो अच्छी बात है, अगर इतने ही समझ में आ रहा है तो आगे देखते हैं। <clears throat> गले में खिचखिच, विक्स की गोली लो है, लेंगो हवाल विक्स की गोली है। तो किलोग्राम पे पावर कुछ नहीं है तो वन है, किलोग्राम की पावर वन ऊपर जाएगी तो किलोग्राम की पावर माइनस वन, मीटर क्यूब बेसो की बेसो, सेकंड की पावर टू ऊपर जाएगी तो सेकंड की पावर माइनस टू, ये हो गई साडी यूनिट। सीन क्लियर है भैया? सीन क्लियर है? बोलो, अच्छी बात है। तो कैपिटल जी बराबर, चलो इसके डायमेंशन फॉर्मूला का निर्माण करो, आप लोग बताओ किलोग्राम का क्या होगा? फिंगर से जवाब दो, फिंगर से, वैसे ना समझत में, फिंगर से जवाब दो। हाँ, एयर में, हाँ लाइन ड्रॉ कर दो, मास, ये कहना चाहते थे कैपिटल एम। पावर लगाऊं जाके कछु, ठीक है, माइनस टू है ना, माइनस वन लगाऊं, अच्छा ठीक है। मीटर को एल, मीटर लेंथ होते ताते है ना, पावर थ्री है तो थ्री, सेकेंड टाइम है तो टी माइनस टू, एम की पावर माइनस वन, एल की पावर थ्री, टी की power minus two. Hope you understand guys, do you understand that? You better understand. Clear है? तो ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का किसी ने यूनिट और डायमेंशन फॉर्मूला पूछ लिया तो हम लोग बता तो नहीं पाएंगे ना स्टूडेंट्स, बता देंगे तो जल्दी से फटाफट पढ़ लो नोट्सों में। वेल, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के बाद हमारे सामने अगला आता है प्लैंक कांस्टेंट। प्लैंक कांस्टेंट का जो फॉर्मूला होता है मैं आपको बता दूं, प्लैंक साइंटिस्ट का नाम है प्लैंक कांस्टेंट। प्लैंक कांस्टेंट का फॉर्मूला होता है energy upon frequency, energy upon frequency. इसमें बहुत सारी बातें हैं जो अभी आप नहीं जानते, फ्रीक्वेंसी भी नहीं जानते, प्लैंक कांस्टेंट भी नहीं जानते, थोड़ा पेशेंस तो रखना पड़ेगा आपको। समझ में आ रही बात? इस पूरे चैप्टर तक आपको पेशेंस रखना पड़ेगा, फिर अगले चैप्टर में जो बात जहाँ की जहाँ है वहीं की वहीं आपको जवाब मिलते जाएंगे। समझ पा रहे हैं? मैंने आपको शायद एक दो दिन पहले भी बोला था, ये जो चैप्टर है पूरे इलेवेंथ और ट्वेल्थ के फिजिक्स की समरी है एक्चुअली। समझ में आ रही है बात? खैर समरी समझते हो? समरी ठीक है, समझते ही होगे कछु ना कछु। तो Planck constant is equal to energy upon frequency. Planck constant is denoted by the letter H. Energy को ई से डिनोट करते हैं, फ्रीक्वेंसी को ऐसे, ये सिंबल है, इसको न्यू बोलते हैं। न्यू, न्यू अभी तक आपने कभी नहीं सुना होगा ना, आप चाहो तो लिख लो, वैसे हालांकि आगे भी आएगा आगे आने वाले चैप्टरों में, पर आप लिख लो। फ्रीक्वेंसी के तीन सिंबल होते हैं, है ना, फ्रीक्वेंसी के तीन सिंबल होते हैं। एक तो स्मॉल एफ, स्मॉल एफ बोले तो फ्रीक्वेंसी, एक होता है स्मॉल एन, है ना, और एक होता है न्यू। इस सिंबल को न्यू बोलते हैं। क्या बोलते हैं? न्यू। ओके, लिख लो आप इस बात को। फ्रीक्वेंसी के तीन सिंबल होते हैं, शायद नोट्सों में ना हो आपके, तो फ्रीक्वेंसी के तीन सिंबल होते हैं एफ, एन और न्यू, ठीक है ना। ओके, और फ्रीक्वेंसी का एक फॉर्मूला होता है, हवियाल थोड़ी देर बाद भी आपके सामने आएगा, फिर आएगा तभी बताएंगे, यहाँ पे यूज होगा एक्चुअली, इसलिए कह रहा हूँ। फ्रीक्वेंसी इज इक्वल टू होता है वन अपॉन टाइम पीरियड, पर डोंट वरी अभी बता दूंगा, ये लिख लो पहले आप, ठीक है। लिख लिया सभी ने? फ्रीक्वेंसी के तीन नोटेशंस होते हैं, एफ, एन और न्यू, राइट। चलिए, तो उसने मुझसे बोला है कि भैया प्लैंक कांस्टेंट का यूनिट बता दीजिए और डायमेंशनल फॉर्मूला बता दीजिए। तो चलिए भैया निकालते हैं यूनिट और डायमेंशनल फॉर्मूला हम लोग प्लैंक कांस्टेंट का। दिमाग में उतार लें आज के बाद, जगह जगह बार बार यूज होगा। जो एनर्जी है वही वर्क है, क्लियर? जो एनर्जी है वही वर्क है। यानी किसी भी फॉर्मूले में जब भी आप कभी भी कोई भी यूनिट या डायमेंशन फॉर्मूला निकालोगे, अगर वहाँ एनर्जी लिखा हुआ है तो एनर्जी की जगह आप वर्क लिख सकते हैं। जब हम खाते हैं तो हमको एनर्जी मिलती है, और जितनी एनर्जी हमारे अंदर होती है उतना ही तो टास्क हम लोग कर सकते हैं, उतना ही तो वर्क हम लोग कर सकते हैं। It means work is always equal to the energy. समझ में आ रही है बात? तो किसी भी जगह किसी भी फॉर्मूले में अगर आपको एनर्जी दिखाई दे तो आप उसकी जगह वर्क लिख सकते हैं। क्लियर है बात, समझ में आ रही है? तो एनर्जी की जगह तो मैंने तान दिया यहाँ पे वर्क। अगली बात फ्रीक्वेंसी, आपको बता दूँ फ्रीक्वेंसी थोड़ी देर बाद आएगा ये फॉर्मूला दोबारा। फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला होता है वन अपॉन टाइम पीरियड। क्या फॉर्मूला होता है? वन अपॉन टाइम पीरियड। अब टाइम पीरियड क्या होता है वो बात की बात है, क्लियर? फिलहाल टाइम पीरियड एक टाइम है, बस इतना समझे, है ना। तो frequency is equal to one upon time period. तो वन अपॉन टाइम पीरियड कहां पहुंच जाएगा? अपॉन टाइम पीरियड कहां पहुंच जाएगा? ऊपर पहुंच जाएगा, ऊपर पहुंचा दूं, क्लियर? चलो तो टाइम पीरियड मैंने ऊपर पहुंचा दिया। आगे बढ़ते हैं। अब क्या हो गया, खत्म कहानी। Work is equal to force into displacement. T time है, बेसो की बेसो बनो रहने दो। फिर से आ जाओ। एफ फोर्स है, फोर्स का mass into acceleration. D displacement है, तो डिस्प्लेसमेंट तो डिस्टेंस होती है, लेंथ होती है, तो जाते तो चैटवे की जरूरत है ना, सही बोल रहा हूं ना? बोलो भैया, सही बोल रहा हूं? और ये टी टाइम है, टाइम बेसो की बेसो। आगे आ जाओ। एम मास बिल्कुल मत चैटो, डी डिस्टेंस बिल्कुल मत चैटो, टी टाइम बिल्कुल मत चैटो। अब बचा क्या? एसेलरेशन। एसेलरेशन का फॉर्मूला हम लोगों ने पढ़ा था कल परसों, V upon T, change in velocity upon time interval. तो ए की जगह मैंने v upon T. Scene समझ में आ रहा है? बोलो भैया। ओके, आगे बढ़ते हैं। H is equal to M D T upon ये टी। अब वेलोसिटी, वेलोसिटी का फॉर्मूला मैंने पढ़ा है डिस्टेंस अपॉन टाइम, तो v की जगह d upon T. Scene clear है? मैं चाहूं तो ये टाइम से ये टाइम यहाँ काट भी सकता हूं, क्योंकि टाइम की यूनिट भी सेकंड, इस टाइम की यूनिट भी सेकंड है ना, तो ये यहाँ भी काट सकता हूँ, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। क्लियर है बात, समझ में आ रही है? ओके, यहाँ काट दो चाहे बाद में काट दो, कोई दिक्कत नहीं, बाद में भी कटेगा ही, कछु अलग नहीं होगा। आ जाओ यूनिट लिखते हैं। अब, अब इसमें कोई चीज़ चेंज होने वाली तो है नहीं, क्योंकि मास वो टेबल में आता था, समझ गए ना कौन सी टेबल की बात कर रहा हूँ। डिस्टेंस लेंथ होती है, ये भी डिस्टेंस है तो ये भी लेंथ है, टी टाइम होता है, ये भी टाइम टाइम, तो सब वही चीज़ें आ गई। तो अब हम लोग इसकी यूनिट रखेंगे, है ना, यूनिट। चलो आ जाओ भैया। एम मास है, मास का यूनिट किलोग्राम, डी डिस्टेंस है, ये भी डिस्टेंस है, तो डिस्टेंस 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 का स्क्वायर हो जाएगा। डिस्टेंस बोले तो मीटर, तो मीटर स्क्वायर क्यों रखा, समझ में आ गई बात आप लोगों को? बोलो। टी टाइम है, टाइम का यूनिट सेकंड, ये भी टाइम है सेकंड, ये भी टाइम है सेकंड, तो सेकंड स्क्वायर कर लूं, बोलो भैया।
सेकंड से स्क्वायर कट जाएगा, बोलो भाई। तो एच बराबर हो गया बेटा हमारा किलोग्राम मीटर स्क्वायर। केवल एस की पावर वन बचा है यहाँ पर, अब एस की पावर वन ऊपर ले जाऊँगा तो एस की पावर माइनस वन, तो ये हो गई अपनी यूनिट। सीन क्लियर है भैया? अब बात आती है डायमेंशनल फॉर्मूला। डायमेंशनल फॉर्मूला की अगर मैं बात करूँ तो किलोग्राम का मास, किलोग्राम मास होता है, मीटर लेंथ होती है तो एल, पावर टू है तो टू, सेकेंड टाइम होता है तो टी, पावर माइनस वन। ये आ गया इसका डायमेंशन फॉर्मूला। उम्मीद करता हूं आप लोग समझ गए होंगे। क्लियर है? फटाफट देख लीजिए प्लैंक कांस्टेंट का डायमेंशन फॉर्मूला। अगला अब इसके बाद हमारे सामने आ रहा है टाइम पीरियड, है ना। तो टाइम पीरियड की अगर हम लोग बात करें, टाइम पीरियड, टाइम पीरियड को हम लोग सिंपल टी से डिनोट करते हैं। कैसे डिनोट करते हैं? टी से। क्लियर? टी भी नहीं बोलूँगा, थोड़ा गलत बोल गया, ये मान लो गलत ही बोल गया। टाइम पीरियड को हमेशा हम लोग कैपिटल टी से डिनोट करते हैं। कैसे डिनोट करते हैं बेटा? कैपिटल टी से। क्लियर? तो टाइम पीरियड क्या है? टाइम ही है, तो यूनिट क्या हो जाएगी सीधी इसकी? सेकंड। खत्म कहानी हो गया ये यूनिट। डायमेंशन फॉर्मूला क्या हो जाएगा इसका? Capital T. क्या मैं उम्मीद करूं हम लोग समझ गए भैया? बोलो, क्लियर है? तो टाइम पीरियड का किसी ने पूछा यूनिट क्या होगा तो सेकंड, डायमेंशन फॉर्मूला क्या होगा तो कैपिटल टी, राइट। मैं आपको थोड़ा सा समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, वैसे तो मैं आगे आने वाले चैप्टरों में पढ़ाऊंगा, पर मैं आपको बताता हूँ होता क्या है टाइम और time period, right. Clear? School जाते हो? स्कूल, स्कूल जाते हो? स्कूल जाते हो। कितने घंटे का स्कूल होता है? स्कूल कितने घंटे का होता है? इशारे से बताओ। हाँ, ज़्यादातर लोगों ने जो पंजा दिखा हुआ है, क्लियर, यानी पाँच घंटे का स्कूल होता है। सही बोल रहा हूँ? सही बोल रहा हूँ ना? अच्छा, पाँच घंटे का स्कूल होता है। अब मुझे एक बात बताओ, आ, आपके स्कूल में पीरियड्स लगते होंगे? पीरियड्स लगते हैं? एक पीरियड कितने टाइम का होता है? हाँ, वेरी गुड, शाबाश। काफ़ी सारे लोग मुझे बता रहे हैं फोर्टी फाइव मिनट्स का होता है। किसी के यहाँ फोर्टी मिनट, किसी के यहाँ फोर्टी फाइव मिनट, सब स्कूलों में अलग अलग होता है, लेकिन होता है। जब मैंने पूछा स्कूल कितने टाइम का होता है, तुमने बोला पाँच घंटे, लेकिन मैंने पूछा पीरियड कितने टाइम का होता है, तो तुमने बोला पैंतालीस मिनट। फर्क तो तुम भी समझ गए, कहीं ना कहीं कुछ तो समझ गए। जब मैंने पीरियड पूछा तो तुमने पाँच घंटा नहीं कही, तो मैंने कही पैंतालीस मिनट का पीरियड होता है। तो सुन लो लल्ला, होता क्या है, जब आप स्कूल जाते हो तो स्कूल का जो पूरा टाइम है that is पाँच घंटा, राइट, फाइव आवर्स, राइट। लेकिन जब मैंने पीरियड पूछा, पीरियड, पीरियड क्या होता है? जैसे फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले फिजिक्स वाले सर आए, पैंतालीस मिनट तक खूब पकाएँगे आपको, क्लियर। पैंतालीस मिनट तक जब उन्होंने खूब झिला दिया आपको और आप बिल्कुल समझ लो खत्म हो गई कहानी, उसके बाद वो चले जाते हैं, फिर केमिस्ट्री वाले आते हैं, यानी एक पैंतालीस मिनट के बाद वही काम रिपीट मार रहा है, फिर केमिस्ट्री वाले सर खूब पकाते हैं आपको, क्लियर। पैंतालीस मिनट तक वो पकाते हैं और फिर वो चले जाते हैं, फिर अगले आ जाते हैं मैथ्स वाले, पैंतालीस मिनट तक वो पकाते हैं। समझ में आ रही है मेरी बात? सही बोल रहा हूं ना? क्लियर?
तो एक ये 45 मिनट क्या है? एक पर्टिकुलर टाइम है। समझ में आ रही बात? एक पर्टिकुलर टाइम है। इस पर्टिकुलर टाइम में एक राउंड पूरा हो गया, उसके बाद यही प्रोसेस दोबारा हो रहा है, दूसरा राउंड, फिर यही प्रोसेस दोबारा हो रहा है, तीसरा राउंड। तो यहाँ पर ये जो एक पर्टिकुलर टाइम है, एक राउंड का जो टाइम है, that is called time period. नहीं है मेरी बात समझ में? सीन क्लियर है? अब आप बताओ मुझे, मैं थोड़ा और क्लियर करता हूं आपको। ऊपर पंखा चल रहा है, चल रहा है ना? ठीक है। चार बजे ते बैठे हो, क्या बजे नो बैठोगे? पांच बजे नो बैठोगे। क्या घंटा बैठोगे? एक घंटा। ये हो गया टाइम स्मॉल टी, ये हो गया time small T, small T हो गया वन आवर। लेकिन आप बताओ ऊपर जो पंखा घूम रहा है वो एक चक्कर का पूरा होगा उसका, जब वो यहां से चला और घूम फिर के यहां आ गया। ऐसे समझा तो ऐसे समझिए, यहां से चला और ऐसे घूम फिर के ये एक चक्कर पूरा हो गया, राइट। तो वो एक चक्कर पूरा करने में उसे जो टाइम लगता है ना, that is called time period. Time period का definition, time taken to complete one round is called time period. समझ में आई बात? पंखा चलेगा एक घंटे के लिए, वो हो गया टाइम। लेकिन अगर कोई पूछे टाइम पीरियड, तो इसका मतलब वो आपसे एक चक्कर के समय की बात कर रहा है। समझ में नहीं आई क्या कहेगा, समझ में नहीं आई क्या कहेगा। क्लियर है? आ गई का? सोच ले, ठंडे दिमाग ते सोच ले, मन बदे हो यहीं पे। क्लियर? तो पे ठंडी सांस ले लो, तैयार रह जाओ, आ जाओ, देखें कौन सा आवेगा मुंह पे थे। आज का क्वेश्चन है for the student of the day. Clear? ध्यान रखना, जिसने सबसे पहले हैंड रेज कर दिया उससे पूछूंगा, अगर आंसर सही दिया तो उसका एक पोस्टर बन के आपके ग्रुप में आएगा आज, ठीक है ना। तो क्वेश्चन सुन लें, पहले मैंने डेफिनेशन बता दी टाइम पीरियड होता क्या है। Time taken to complete one round is called time period. समझ गए? किसी भी ऑब्जेक्ट को एक चक्कर पूरा करने में जो समय लगता है उसे टाइम पीरियड कहते हैं। समझ गए? क्लियर है? तो बताओगे मेरा क्वेश्चन आपसे, ठीक है। घड़ी देखिए, घड़ी, घड़ी है, घड़ी में क्या क्या कांटे होते हैं? क्या कांटे होते हैं? तीन कांटे होते हैं। एक घंटे का कांटा, आवर की निडल, एक मिनट की निडल, एक सेकंड की निडल। सही बोल रहा हूं? आप बताओ, आवर वाली जो निडल होती है, आवर वाली, घंटे वाली जो सुई होती है, उसका टाइम पीरियड कितना होगा? हाँ, रितु शर्मा ने सबसे पहले हैंड रेज किया है। बताएं भैया रितु शर्मा, क्या होगा?
Sir zero.
Zero, very good, wrong answer. अगला बताएं, काजल गुप्ता।
Sir fifty minute.
कितना? Sixty minute, very good, wrong answer. और बताएं, पीयूष राजपूत बोलें।
Sir twelve hours.
12 hours. Very good, this is the right answer. समझ में आई बात? ओ भाई साहब हेलो, घंटे वाली सुई सोचो 12 घंटे में एक चक्कर पूरा करती है। तुम सोचो ना, सोचो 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 सोचो, सुनो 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 सुनो, कितने बजे से पढ़ रहे थे? 4 बजे से। तब घंटे वाली सुई काय पे थी? 4 पे। अब सोचो वही घंटे वाली सुई एक चक्कर पूरा करने के बाद दोबारा 4 पे कितने बजे आएगी? सुबह 4 बजे, सुबह 4 बजे। सही बोल रहा हूं ना? एक घंटे में, एक दिन में तो आके दो चक्कर रह जाते हैं बारह बारह घंटा के, समझ गए ना कमीनो? बोलो तो <laughs> समझ में ही ना आ रही, मैंने कहा कह चिपटाऊं मैं। क्लियर समझ में आई बात? तो 12 घंटे क्यों हुआ, समझ में आई बात? क्लियर? पीयूष राजपूत व्हाट्सएप पे अपना एक अच्छा सा फोटो भेज देना तो आपका पोस्टर बन जाएगा। क्लियर? ठीक है, ओके। तो पीयूष राजपूत के लिए एक बार जोरदार तालियां बजाएं सब लोग। वेरी गुड, शाबाश। मेरा अगला क्वेश्चन, अब आप सीख गए, सीख गए, बता दोगे मोए? चलो देखेंगे कौन सा बतावेगा मुंह पे थी। अब अगला question student of the day नहीं है, बस एक हो गया, एक दिन में एक ही होता है। दूसरा क्वेश्चन, घड़ी में 3 सुई होती हैं, 3, क्लियर? अब हमारा क्वेश्चन थारे से कितने ध्यान से टकटकी लगा के सुन रहे हैं, क्लियर? सुनो, मिनट वाली सुई होती है घड़ी में, मिनट वाली सुई, उसका टाइम पीरियड कितना होता है? सबसे पहले एंड्रेस किया है मोहित शर्मा जी ने। हाँ मोहित शर्मा, अबे मोहित तूने तो मैसेज किया था कि मैं सब्जेक्ट चेंज कर रहा हूं, फिर तू आ कैसे गया क्लास में? कहाँ गया मोहित ही गायब है वो यहाँ से। हाँ मोहित ये रहा। हाँ मोहित बोल बेटा।
One minute.
1 मिनट, तुमने तो सब्जेक्ट चेंज कर दिया, फिर कैसे आ गए क्लास में?
नहीं सर, मैंने नहीं किया।
आपने मैसेज किया तो था।
नहीं, मैंने नहीं किया।
अच्छा कोई और होगा फिर, दूसरा मोहित होगा। इन्होंने बोला 1 मिनट। कितने लोग इनसे एग्री करते हैं? Raise your hand. This is the right answer. जितने भी लोगों का 1 मिनट आंसर है रेज योर हैंड। सबके सब गलत हो। <laughs> मिनट वाली सुई का टाइम पीरियड दूंगा रेपट, मिनट वाली सुई। हाँ Stuti Singhal, give me the answer.
Sixty minute.
60 minute, very good, this is the right answer. Clear? Minute वाली सुई का जो टाइम पीरियड होगा वो होगा 60 मिनट या फिर 1 आवर, कुछ भी बोल सकते हो। एक घंटे में 60 मिनट होते हैं ना। ए मैं मैया, घड़ी में क्या बजे बैठे यहां पे पढ़वे, बताओ? 4 बजे बैठे थे तो मिनट वाली सुई काय पे थी? मैंने घड़ी देखो ही ना, आधी से ज्यादा होने ने घड़ी देखो ही नहीं आता वो। मिनट वाली सुई काय पे थी? 12 पे थी, 12 पे थी, ठीक है। अब वो एक चक्कर जब उसका पूरा हो जाएगा, दोबारा 12 पे कितने घंटे बाद आएगी?
एक घंटे बाद आ जाएगी कि नहीं? यानी सिक्सटी मिनट हो गया उसका टाइम पीरियड। नहीं आई, फंस गए, समझ गए ना? क्लियर? हाँ, फिर से पूछूं, फिर से पूछूं, लास्ट बार फिर से पूछ रहा हूं, अगर अब गलती करी ना तो चुल्लू और पानी में जाके डूब मरी हो, ठीक है? क्लियर? समझ गए ना? घर में एक चुल्लू और पानी ले लियो, वहां में ऐसे मुंडी डाल के बैठ जाइए, ठीक है? ओके, घर वाले कचू क्या तो सन नहीं कहिए, चुल्लू और पानी में डूब मरो जाके। क्लियर? ओके, मेरा अगला क्वेश्चन, घड़ी में सेकंड वाली सुई होती है, सेकंड वाली, और जो नहीं बता पाए तो भाई साहब मैं कछु कहूँ नहीं, मेरे पास शब्द ना आने। जब वो टाइम पीरियड कितने होते, वैसे तुम सोच साच के पहले तो ही बैठे हो, कमीनों में मालूम है। क्लियर? सेकंड वाली सुई का टाइम पीरियड कितना होता है? हाँ भैया सिकरवार साहब बताओ।
सर साठ सेकंड।
साठ सेकेंड, वेरी गुड, क्लियर? साठ सेकेंड, क्लियर है सभी को? अब तो समझ में आएगा होगा, और अब उन्होंने आओ तो फिर मैं कुछ कर नहीं पाऊंगा। तो मैं उम्मीद करूं कि हम लोगों का टाइम पीरियड तक सब कुछ क्लियर हो गया। हाँ ओके, टाइम पीरियड के बाद बेटा अब हमारे सामने अगली बात आती है, टाइम पीरियड के बाद अब हमारे सामने अगली बात आती है फ्रीक्वेंसी फ्रीक्वेंसी। अब हम लोग इसे अगले टर्न पे देखेंगे और अगले टर्न पे हमारा ये डायमेंशन फार्मूला वगैरह सब कुछ हो जाएगा। और ध्यान रखना डायमेंशनल फार्मूला अपने आप में एक बहुत बड़ी कड़ी है, पूरे चैप्टर के एंड तक चलेगी, ध्यान रखना, ठीक है ना। बस अब आपको मैंने जो आपको याद है इस क्वेश्चन से पहले वाला क्वेश्चन जिसमें ग्यारह थी ना, वो स्पेशली फार्मूला आपको अच्छे से याद होने चाहिए। बाकी का don't worry, ये सब डिटेल में आएंगे, बहुत डिटेल में आएंगे, घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। बस फाइंड आउट करना आना चाहिए कि कैसे यूनिट और डायमेंशन फार्मूला निकालते हैं। क्या मैं उम्मीद करूं हम लोग समझ गए? और बीच में से कोई भी आता है तो आप लोगों से बता दीजिए करिए भैया वीडियो देख ले पहले, तभी आगे की क्लास समझ में आवेगी, नहीं तो नहीं आवेगी, ठीक है। क्लियर है? तो निकल रहे हैं अब हम लोग। कल मत आ जाइए, पता चलो कल फॉन्ट हो गए चिपटे, सर कब पढ़ाओगे, कैसे पढ़ाओगे, कुछ नहीं पढ़ाएंगे। संडे ना पढ़ते हैं ना पढ़ाते हैं, संडे केवल ऐश करते हैं, समझ गए? वो आप लोगों को भी बोल रहा हूँ, संडे को कोई पढ़ाई लिखाई नहीं, क्लियर? कॉपी किताब उठा के फेंक दिया करो, फेंक दिया करो मतलब रख दिया करो अच्छे से, समझ गए ना? वो कमीनों जी उनके लिए बोल रहा हूँ जो सप्ताह में छः दिन अच्छे से मेहनत करते हैं, जो डेली ऐश कर रहे हैं, बिन के लिए मैं कछु ना कह रहा हूँ, हाँ नहीं तो कहीं फिर बच्चा उदम करने लगते तो मम्मी पापा क्यों पढ़ नहीं सकता, तो यूँ और कहते हैं संडे का ही थी कि संडे को ना पढ़ते हैं ना पढ़ाते हैं, और पता चलो फिर घर वालों का फोन आता है क्यों साहब आप ये सिखा रहे हो बच्चों को, तो भाई साहब हमारे दिमाग का दही हो जाता है। तो ये उन बच्चों के लिए जो छः दिन मेहनत करते हैं, समझ रहे हैं ना मेरी बात को, जो रोज ही ऐश कर रहे हैं उनके लिए ये रूल्स नहीं है, ठीक है। चलो खूब पढ़ें, अच्छे से बढ़ें। और जहाँ तक मेरा ख्याल है हम लोग मंडे से पढ़ रहे हैं, राइट? आज सैटरडे हो गया, ठीक है। तो आपका डेमो कंप्लीट हुआ, ठीक है। अब ये मान लो आज मैं बोल रहा हूँ जिन लोग स्टार्टिंग से पढ़ रहे हैं, मंडे से पढ़ रहे हैं, तीन दिन का डेमो देते हैं, आपको छः दिन का दिया, that's all, demo is over, ठीक है।
आपके पास नेक्स्ट सैटरडे तक का टाइम है, आज सैटरडे है, नेक्स्ट सैटरडे तक का टाइम है, जिसकी भी टोटल फीस मैं आपको बता दूँ सिक्स थाउजेंड रुपीज़ है। थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड के दो इंस्टॉलमेंट में फ़ी पे करनी है। समझ में आ रही बात? अगले सैटरडे तक का टाइम आपका है, उसके बाद फिर टाइम मेरा है। समझ में आ रही है मेरी बात? तो जो भी कोई फीस कैसे क्या डिपॉजिट करनी है वो सब व्हाट्सएप पे मैसेज आ जाएगा आपके पास। Clear? First come first serve basis पे, ठीक है। Thank you everyone, have a great day to all of you. Sunday is always holiday, so be happy, do he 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 do, come on come on ही ही। चलो टेक केयर, जय हिंद। Okay guys, thank you everyone, have a great day to all of you, जय हिंद।